To make a call you need to activate the SIM card. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप भी अपने फ़ोन से कॉल लगा रहे हैं और आपको आ रही है इस तरह की प्रॉब्लम, जब भी आप कॉल लगाते हैं तो ये शो होता है to make a call you need to activate the SIM card. तो ये प्रॉब्लम आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए जानते हैं। यहाँ पर सबसे पहले आप इसे कैंसिल कर दीजिए। कैंसिल करने के बाद आपको अपने मोबाइल में सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको दूसरे या तीसरे नंबर पर एक ऑप्शन मिल जाता है dual SIM and mobile network का। तो यहाँ पर हमारे फ़ोन में इस तरह से दे रखा है dual SIM and cellular network, इस पर आपको टच कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको जिस भी सिम से ये प्रॉब्लम आती है आप वो सिम सेलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पर हम सिम वन से कॉल लगाते हैं तो ये प्रॉब्लम आ जाती है, तो यहाँ पर हम सिम वन पर टच कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा इनेबल का या फिर टर्न ऑन का, आपको इस ऑप्शन को इनेबल कर देना है। यहाँ पर ये दो तीन सेकंड्स लेगा तो आपको वेट कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इनेबल का ऑप्शन चालू हो चुका है। अब आपको नीचे का ऑप्शन मिलता है डेटा रोमिंग का, आप इसे इनेबल कर दीजिए, उसके बाद ऑन कर दीजिए। नीचे एक ऑप्शन है वोल्टी कॉल्स का, तो यहाँ पर आपको इसे भी चालू कर देना है। उसके बाद एक ऑप्शन है प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप का, हो सकता है आपके फ़ोन में नेटवर्क मोड दे रखा हो, आप उस ऑप्शन पर टच कर दीजिए। यहाँ पर आपको फोर जी वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है, यानी कि जो फर्स्ट नंबर पर ऑप्शन है उस पर आप टच कर दीजिए। यहाँ पर आपको फिर एक ऑप्शन मिलेगा कैरियर का, इस पर आपको टच कर देना है। यहाँ पर ये सर्चिंग लेगा तो कुछ सेकंड्स वेट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपकी जो भी सिम है आप सेलेक्ट कर लीजिए इस तरह से। उसके बाद ये रजिस्टर होने लगेगा। तो ये सेटिंग्स करने के बाद आपको अपने मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है, उसके बाद आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें।